एक्सिप पर्फोर्मेंस, फ्लैक्सिप स्पेसिफिकेशन्स, बट प्राइस मिड्विंज, हाँ मैं यहाँ पे Poco F1 का बात कर रहा हूँ, यह जो Poco F1 मैं कुछ दिन से यूज कर रहा हूँ, काफी अच्छा डिवाइस हैं, काफी बरिया डिवाइस हैं, और इसमें कुछ दिक प्राइस दिया गया है, और सिक्यूरिटी जो प्याच होता है, उसका भी अप्डेट दिया गया है, पर जो एक प्रॉब्लेम हो रहा है, पोको एफोन में, निट्फ्लिक्स और जो आमजॉन प्राइम है, पेड वीडियोस हैं, वो फूल एस्टी और एस्टी में नहीं प्ल इस अप्डेट में क्या क्या फीचर्स इंप्रूब क्या गया हैं, देखते लिए ये वीडियो, बाइद वे, मेरा नाम है शुमोन, आप देख लो गैजेट श्वारा, तो चलून, कोरबोनार देडी, शुरू कोरी तातरी अब देखे ना, हर एक फोन तो परफेक्ट नहीं होता है, अगर आप 50,000 के फोन देखोगे, उसमें भी कुछ कौन से कमिया है, और इसमें भी आपको कौन से कमिया देखने को मिलेगा, तो इसमें जो कमिया है, वो बाद में मैं बात कर रहा हूं, हर एक क्या नहीं, सिर्प एक जो major issues में आया है, उसके बारे में मैं बात करूँगा, हाँ, Netflix और Amazon Prime वीडियो के बारे में, तो इस फोन में अपडेट दिया गया है, 360 1MB के आसपास, और इस अपडेट में कुछ features को improve किया गया है, जो bugs हैं, क्योंकि ये आप जानते हो, POCO launcher के उपर चलता है, हाँ, MIUI 9 ह पर POCO का जो launcher है, इसमें नया launcher है, अपडेट भी उतना जल्दी अपने नहीं मिलेगा, और इसमें थोरा सा तो bugs है, क्योंकि नया है, improve होना बहुत ज़रूरी है, तो 360 1MB के आसपास जो अपडेट दिया था, मैंने अपडेट किया है, कि पहले, अपडेट के पहले, जो MIUI यह पर run कर रहा था, वो है 9.6.11.0 और अपडेट के बाद 9.6.18.0 यह run कर रहा है, अपडेट के बार में बात करने से पहले एक बात आपको कह दे, यहां पर जो मुझे दिक्कत हो रहा है, यह notch, इस notch पर आपको हर एक notification देखने को नहीं मिलेगा, और इस अपडेट के बाद भी यह improve नहीं किया गया है, suppose अगर आप जो network speed देखना चाते हो, तो आपको यहां से pull करना होगा, उसके बाद आप यहां पे देख सकते हो, काफी काफी दिक्कत है, तो चलिए, बाट अपडेट की, इस अपडेट में bugs को fix किया गया है, security patch का जो update होता है, यह दिया गया है, bugs मि अपडेट के बाद यह हुआ है, next, बहुत सारी apps, कुछ कुछ apps, जब मैं open कर रहा था, तो यह crash हो रहा था, यहनी unfortunately stop हो रहा था, पर update के बाद यह नहीं हो रहा है, अब यह क्यूं हो रहा है, मुझे यह idea नहीं है, पर नया launcher है, suppose हो सकता है, यह रहा है, तो अभी तो यह दि देख सकते हो, on screen जो आपको navigation bar देखने को मिलता है, यह जो तीनो बटन है, यह ठीक से काम नहीं कर रहा था, पर update के बाद यह भी ठीक से काम कर रहा है, अब camera से related एक bugs यहाँ पे fix किया गया है, जो camera related जो bugs है, वो भाई camera जब open करते थे, तब आपको एक black spot देखने को मिलता थ पर अभी आप update के बाद जब camera को open कर रहा हूँ, यह बहुत fast open हो रहा है, और वहाँ पे black spot आपको देखने को नहीं मिल रहा है, यानि black screen, तो यह भी आपे solve हो गया है, अब imaging का जो processing है, imaging processing या image processing, इस speed को और भी better क्या गया है, हाँ मानता हूँ, अब यह तुरंद by image को process करता है, और आपको result देता है, next, हाँ आप यह मत समझेगा, कि image यहाँ पर और भी clear हो गया है, camera और भी improve हो गया है, यहाँ पर speed वगेरा ठीक हो गया है, पर इसका picture quality awesome है वही, मत बोलो यह ऐसा, picture quality इस price range के अंदर मैं समझता हूँ, कोई आपको यह provide नहीं कर सकता है, तो अच्छ यह मुझे उतना भी समझ में नहीं आया, साइद हो गया है, पर यह मुझे उतना समझ में नहीं आया, और इसका slow motion बहुत गजब का है, तो यह था इस update के बारे में, अब इसका जो major problem है, वह है Netflix और Amazon Prime, अब मैं भी Amazon Prime यूज़ करता हूँ, और Netflix में यूज़ नहीं करता इसस जेंपोर मैक्स प्रो एम वान पे, कोई भी Netflix या Amazon Prime में वीडियो को प्ले करते हूँ, वह Full HD और HD दोनों में ही प्ले होता है, पर यह Poco F1 21 का फोन है, फ्लैक्स फोन है, इसमें क्यों नहीं हो रहा है, विज़ आफ फोन रिजन, क्योंके देखें, यहां पे DRM एक मैटर होता है, मैटर करता है, DRM means Digital Rights Management, तो इसका लाइसेंस होता है, 1, 2, 3, DRM 1, DRM 2, और DRM 3, इसस में DRM 1 लाइसेंस दिया गया है, और इसमें DRM 3, अब यह क्यों दिया गया है, इतना फ्लैक्सिप फोन है, विज़ आफ वान रिजन, क्योंके यह देखें, चिप है, क्योंके आप आपको 845 मिलना है, वो भी 21,000 में, तो यहाँ पर कॉस्ट का टीम क्या गया है, और इसमें भी, अब देखिए, यह तो भई, राइट्स जो होता है न, तो यह जो वीडियो होता है, वो प्रोटेक्टेड होता है, और इसमें अगर आप फूल एजडी वीडियो को प्ले करना चाते हों, तो आपको DRM License 1 यहाँ पर रहना ज़रूरी है, यानि डिवाइस के चिप में, तो यहाँ पर डिवाइस में नहीं दिया गया है, और यह सिर्फ 540 पर चलता है, अच्छा नहीं लगा, 11000 के फोन में भी यह प्ले होता है, इसमें नहीं, तो बहुत सरे लोगों न Recall means, आपको आपके nearest service center में जाना होगा, और service center में जाकर आपको यह issue fixed करना होगा, इसके लिए आपको कुछ भी spend नहीं करना होगा, सभी spend या ब्यार करेगा by Xiaomi, क्योंकि fault है Xiaomi की तरफ से, आप भी यह question है, Xiaomi यह करेगा या नहीं करेगा, देखें, अगर Xiaomi यह करना चाहें, तो यह कर सकता है, पर OTA update से यह नहीं होगा, तो फिलाल अभी के लिए आपको Netflix या Amazon Prime में 540 तक ही play करना है video, इतना ही था इस video में, तो बहुत जल और कुछ videos के साथ आओंगा, इस phone का, और और एक बात, मुझे यह समझ में नहीं आता है, भाई phone का drop test, flame test, screen test, water test, यह क्यों किया जाता है, brand आपको कुछ भी नहीं बोला है, कि भाई यह अगर आप यहां से गिराते हों, तो phone नहीं तूटेगा, नहीं बोला है, अगर यह नहीं बोला गया है, हम कौन है तो हैं, experiment करने के लिए, आप experiment करते हों, पर भूल के भी यह मत करना, sound ने एक बार भी नहीं बोला है, यह setter proof है, भाई यह rough and tough है, भाई फोन अच्छा है, फोन को use किजिए, फोन होता है, entertainment के लिए, calling के लिए, आपका दोस्त होता है, यह मत फेकेगा, और यह जो videos होता है, यह videos देखके, मायूस भी मत होईगा, इसका जो build quality है, 21,000 के लिए नह है, 21,000 में जो आपको मिलना चाहिए, like ASUS 5Z, का तरह तो यह नहीं है, metal body भी नहीं है, पर आप यकीन कीजिए, आप जब इसको hold करोगे, एक अलग सब feel होता है, और इसमें बहुत यह अच्छा feel होता है, तो यह फेकना मत, कवावत हैं, अपने ही पैरों में कुलारी मानना, नोटिफिकेशन बेल को ज़रू दबाएगा, क्योंकि इससे आपको खर एक वीडियो का अपडेट, यह मिलता रहेगा, बाई